नमस्कान वित्रान्नों पुना एक दा ब्रह्मांड कट्टा यूट्टूब चैनल वर छोटा पैकेट बड़ा दमा का ग्योँनालग मीर आजे ज्यादव संसापक्त यानाते ने तुम्चे सर्वांस मनप्रक हार्दिक साउगत करतो या चैनल वर खरत या कैनल ला कुप लोकाल लाइक करा लगले सब्सक्राइब करा लगले तैक बदर प्रतम में तुमस्का अभार वक्त करतो है अविनाग की माजा ढाले आनि मला बलाया अला मुंकेस सा आरेकम करता है अविनाग ये खरत गश्ट नागरी कहेट है गेश्टन आगरे गंता संदमान करने हे मादा आत्त करता भी मानतो या दुष्टी को ना तुन आज आविनागी नी पुड़ाकार गयो उन हाँ मुखेगी ता कारिकम करता है खरते या टीम ला मला खुब शुवेच्चा देया कि मुखेगी यहाँ विशे आसात है कि जो कधी तुम्हें आई कोई शक्ता साधा सरस निर्मा मानस अशी तेकी खाती अनि मुरुदू लावा कुटे चक्चे पंजेन है असा तेतक गानव हे सग्यान भावत अशे मुखेगी जिनता आद आपन जन्मश्यताब्दी वर्शन मित्त है या यूटूब प्रेवर नवर छोटा पेकेट बड़ा धमा काई या चा माध्य मातून ये तो है अनि अच्चे गायक इतके तक्तिक है अविनागी नतामकी मित्र हेमेंगी वाया सुधा राजेश अनि पुना एकदा वना गया है यहन्ना आमी पुना संदी तेन्ना म्याली है तो दोन्दा तेन्ना या कारेका मु वेदिन देखिली करना रहा है और गानार देखिए तो है तत पुर्वी मिनेमी प्रमाने तुम्हाला अववान करतो है या ब्रह्मांड कट्टा यूटूब चैनल ला तुम्ही सब्सक्राइब कला लाइक करा और कमेंट्स जरूर करा कमेंट्स के लिए या गायक कला करनंच सब्सक्राइब करतो है या ब्रह्मान कट्टा के इस यूट्यूब चैनल पर छोड़ा पैकेट बड़ा धमाका इस टाइटल के अनतर कर आज हम आपके सामने लाएं हैं मुकेश जी के बहुत ही खूब सूरत गाने आप सबका फिर एक बार इस चैनल पर तहें दिल से स्वागत है मुकेश जी जब अपनी बहन की शादी में गाना गा रहे थे तो उस जमाने के मशूर अभिनेता जो उनके रिष्टेदार भी थे मुकेश जी ने उनको सुना और उनके पिताजी को मना कर उन्हें बंबई में हिंदी फिल्म इंडस्ट्री ले आए लेकिन मुकेश जी गाएक नहीं अभिनेता बनना चाहते थे लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था भगवान उनकी आवास को अमर बनाना चाहते थे ऐसे ही कुछ इंट्रेस्टिंग किस्से मुकेश जी के बारे में मैं ब्रेक में लेती जाओंगी कारिक्रम शुरू करने से पहले मैं श्री राजिश जादव जी का शुक्रिया अदा करना चाहते हूं कि वे नए-नए कलाकारों को ये मंज प्रतान करते हैं और उनकी हुनर आप तक पहुँचाने का जरिया बनाते हैं थांक्यू सो मज राजिश जी आए कारिक्रम का पहला गीत सुनते हैं फिल्म का नाम है पहचान शंकर जैकिशन की धुन और नीरच के बोल बस यही अपराद मैं हर बार करता हूँ आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ आपके सामने ला रहे हैं हे मन जी अपने ही अंदास में बस यही अपराद मैं हर बार करता हूँ आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ बस यही अपराद मैं हर बार करता हूँ आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ एकखिलो ना बन गया दुनिया के मेले में कोई खेले बीड में कोई अकेले में एक खिलोना बन गया दुनिया के मेले में कोई खेले बीड में कोई अकेले में मुस्कुरा कर भेट हर स्वीकार करता हूँ आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ हूँ बहुत नादान करता हूँ ये नादानी हात खाली है मगर व्यापार करता हूँ हात खाली है मगर व्यापार करता हूँ आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ दुरूरूरूरूरूरूरू मैं बसाना चाहता हूँ स्वर्ग दर्ती पर आदमी जिस में रहे बस आदमी बंतर उस नगर की हर गली तयार करता हूँ आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ बस यही अपराद मैं हर बार करता हूँ आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ दोस्तों मुकेश जी बंबै आतो गए एकाथ फिल्मों में काम भी किया एक दो गाने भी गाए लेकिन ना उनकी फिल्में चली ना उनकी गाने चली क्या आप जानते हैं मुकेश जी को इतना बड़ा सिंगर किस ने बनाया वो क्या किस्सा था कि अनिल बिस्वास जी ने उनके गालों पर तड़ा तड़ तमाचे जमाये थे ये क्या किस्सा था और ये क्यों हुआ था ये मैं अगले गाने के बाद बताऊंगी अब लेते हैं इस कारेकरम का दूसरा गाना फिल्म का नाम है तीसरी कसम बहुत ही खुबसूरत फिलसोफिकल गाना दुनिया बनाने वाले क्या तेरे मन में समाई काहे को दुनिया बनाई गाना सुनते हैं अब इनाश जी मुकेश जी के इस गीत को अपने ही अंदाज में प दुनिया बनाने वाले क्या तेरे मन में समा काहे को दुनिया बनाई दुनिया बनाने वाले क्या तेरे मन में समाई काहे को दुनिया बनाए तुले काहे को दुनिया बनाए काहे बनाए तुने माठी के उतले धरती ये प्यारी प्यारी मुखडे है उजले काहे बनाया तुने दुनिया का खेला काहे बनाया तुने दुनिया का खेला जिसने लगाया जवानी का मेला दुप चुप तमाशा देखे वाहर तेरी खुदाई काहे को दुनिया बनाए तुने काहे को दुनिया बनाए दुनिया बनाने वाले क्या तेरे मन में समाई काहे को दुनिया बनाई तु भी तो तड़ता होगा मन को बना कर तु पा ये प्यार का मन में चुपा कर कोई छबी तो होगी आँखों में तेरी आसु भी छलके होगे पलकों से तेरी बोल क्या सुजी तुझको काहे को प्रीत जगाई तुने काहे को दुनिया बनाई तुने काहे को दुनिया बनाई दुनिया बनाने वाले क्या तेरे मन में समाई काहे को दुनिया बनाई तुने काहे को दुनिया बनाई काहे को दुनिया बनाई तुने जीना सिखाया हसना सिखाया रोना सिखाया जीवन के पथ पर मीत मिलाए मीत मिलाके तुने सपने जगाए सपने जगा के तुने काहे को दे दी जुदाई काहे को दुनिया बनाई तुने काहे को दुनिया बनाई दुनिया बनाने वाले क्या तेरे मन्द में समाई काहे को दुनिया बनाई तुने काहे को दुनिया बनाई दोस्तों मोदिलाल जी के कहने पर अनिल विस्वास जी ने मुकेश जी को अपनी एक फिल्म पहली नजर में एक गाना गाने का मौका दिया मुकेश जी को HMV स्टूडियोस पहुंचना था रेकॉर्डिंग के लिए लेकिन मुकेश जी बहुत ही नर्वस थे उन्होंने सोचा एक दो पैक पीलू तो थोड़ी सी हिम्मत आएगी लेकिन जब वो पीने बैठे तो पीते ही चले गे पीते ही चले गे और रेकॉर्डिंग स्टूडियो में पहुंचे ही नहीं अनिल विस्वास जी उनका इंतजार करते करते ठक गए और उनका पता पुछते पास थे वो उस महफिल में पहुंच गए जहां मुकेश जी अपने दोस्तों के साथ ताश खेल रहे थे और जाम पे जाम पिये जा रहे थे अनिल जी ने उनका गिर्याबान पकड़ कर उन्हें घसिते हुए ले आए और उन्हें गाड़ी में पटक दिया इसके बाद का किस्सा अगले गाने पे सुनाती हूँ अब सुनते हैं मुकेश जी के होम प्रोडक्शन डालिंग फिल्म्स के बैनर तेले बने हुई एक ही फिल्म मलहार का एक गीत बड़े अर्माने से रखा है बलम तेरी कसम प्यार की दुनिया में ये पहला कदम सुधा जी और हेमन जी की अंदाज में बड़े अर्मानों से रखा है बलम तेरी कसम हो बलम तेरी कसम प्यार की दुनिया में ये पहला कदम जुदा न कर सकेंगे हमको जमाने के सितम प्यार की दुनिया में ये पहला कदम ने उटा प्यार की अंदाज में दुर दुनिया की निगाहों से कहीं जाएंगे हम वो कहीं जाएंगे हम प्यार की दुनिया में पहला कदम बढ़ अर्मान उसे रखा है बलम तेरे कसम प्यार की दुनिया में ये पहला कदम तेरी तो आखों में दिगते हैं मुझे दोलो जहां इनि में को गया दिल में रखों दूलो कहां चांद गड़ता हो गड़े अप महबत न हुकम जार की दुनिया में ये पहला कदम बढ़ अर्मान उसे रखा है बलम तेरे कसम जार की दुनिया में ये पहला कदम मेरी नईया को किनारी का इंगजार नहीं तेरा आचल हो तो पतवार भी दरकार नहीं तेरे हो तेरे हुए क्यों हो मुझे तूफान का घम जार की दुनिया में ये पहला कदम बढ़ अर्मान उसे रखा है बलम तेरे कसम जार की दुनिया में ये पहला कदम दोस्तों आगे क्या हुआ सुनने के लिए बेताब हो ना? अनिल जी मुकेश जी को घसिकते हुए हमवी स्टूडियो ले आए वाश बेसिन पे उनका सर घुसा कर नल शुरू कर दिया मुकेश जी का नशा जब थोड़ा उत्रा तो अनिल जी से बोले अनिल जी रेकॉर्डिंग किसी और दिन कर लेते हैं आज मैं रेकॉर्डिंग की स्तिथी में नहीं हूँ बस उनका ये कहना था कि अनिल जी का पारा सात्वे आस्पान पर चड़ गया और उन्होंने तड़ा तड़ मुकेश जी के गालों पर तमाचा जड़ दिये और कहा रेकॉर्डिंग तो तुम आज ही करोगे नहीं तो सब के सामने ले जाकर पीटूंगा और उस दिन मुकेश जी का वो गाना रेकॉर्ड हुआ दिल जलता है तो जलने दे आसू नबहा फरियाद नकर जिसे सुनकर उन दिनों के मशहूर गायत केल सहगल भी अचंबे में पढ़ गए इसके बाद क्या था दोस्तों मुकेश ने कभी मुड़ कर नहीं देखा आगे बढ़ते हैं और मुकेश जी का बहतरीन गीत सुनते हैं फिल्म का नाम है अनाडी इस फिल्म के लिए राज कपूर को फिल्म फैर का बेस्ट एक्टर का खिताब मिला था किसी की मुस्कुराहटों पे हो निसार किसी का दर्द मिल सके तो ले उजा उधार लीजे सुनते हैं आविनाज जी के आवाज में किसी की मुस्कुराहटों पे हो निसार किसी का दर्द मिल सके तुमें उधार किसी के वास्टे हो तेरे दिल में प्यार जीना इसी का नाम है किसी की मुस्कुराहटों पे हो निसार किसी का दर्द मिल सके तुमें उधार किसी के वास्टे हो तेरे दिल में प्यार जीना इसी का नाम है माना अपनी जेब से फतीर है फिर भी आपनी आपनी जेब से फतीर है फिर भी यारो दिल के हम अमीर है माना अपनी जेब से फतीर है फिर भी यारो दिल के हम अमीर है मिटे जो प्यार के लिए वो जिन्दगी चले बहार के लिए वो जिन्दगी किसी को हो ना हो लें तो है एक बार जीना इसी का नाम है रिष्टा दिल से दिल के एतबार का जिन्ना है हम इसे नाम प्यार का के मर के भी किसी को याद आएंगे किसी के आंसों में मुस्कुराएंगे कहेगा फूल हर कली से बार बार जीना इसी का नाम है किसी की मुस्कुराहतों पे हो निजार किसी का दर्द भुल सके तुले उधार किसी के वास्थे हो तेरे दिल में प्यार जीना इसी का नाम है किसी का दर्द बार जीना इसी का दर्द दिल में प्याद आएंगे मुकेश जी का पहला पॉपलर गाना था दर्द आएंगे जलता है तो जलने दे और ये उनको बॉलिवुड में लाने वाले मुतिलाल जी पर फिल्म आया गया था फिल्म के डायरेक्टर मजहर खान इसे फिल्म में रखना नहीं चाहते थे क्योंकि उन्हें लगा कि ये बहुत ही स्लो, सैड और बोरिंग सॉंग है ये गाने से फिल्म फ्लॉप हो जाएगी लेकिन मुकेश जी ने मजहर खान से बहुत मिन्नतें की कि ये गाना फिल्म में रहने दे आखिरकर डारेक्टर ने इस शर्त पे माना कि सिर्फ एक हftah यानि साथ दिन वुग इस गाने को फिल्म में रखेंगे फिल्म चली गाना चला तो ठीक, नहीं तो वो इसे फिल्म से निकाल देंगे फिर क्या था फिल्म तो चली गाना भी खूब चला और मुकेश जी चा गए चलिए अगला गाना लेते हैं दोस्तों अब जो गाना पेश है वो भी मुतिलाल जी के उपर ही फिल्म आया गया है फिल्म का नाम है जाकते रोहो और गाने के बोल है जिन्दगी खाब है खाब में जूट है क्या और भला सच है क्या जिन्दगी खाब है खाब में जूट क्या और भला सच है क्या जिन्दी खाब है खाब में जूट क्या और भला सच है क्या सब सच जिन्दी खाब है दिलने हमसे जो कहा हमने वैशा ही किया दिल ने हम से जो कहा हमने वैसा ही किया फिर कभी पुर्सत से सोचेंगे बुरा था या हला जिन्दगी खाब है खाब में जूप क्या और बला सच है क्या जिन्दगी खाब है एक कत्रा मैं का जब पत्थर के होटों पर पड़ा एक कत्रा मैं का जब पत्थर के होटों पर पड़ा उसके सीने में भी दिल धड़का ये उसने क्या कहा क्या जिन्दगी खाब है खाब में जूप क्या और बला सच है क्या जिन्दगी खाब है खाब में जूप क्या और बला सच है क्या जिन्दगी खाब है क्या जिन्दगी खाब में जूप क्या जिन्दगी खाब है कि एक बात तो माननी पड़ेगी दोस्तों कि मुकेश जी की ये गाने हमारे गाये दिल की गहराई से गा रहे हैं और सुनने में इतना मज़ा आ रहा है हेमन जी अविनाज जी सुधा जी क्या खूब गाये आप ये गाने बहुत शुक्रिया दोस्तों ऐसी गलत फहमी उन दिनों थी कि मुकेश जी कुछ सीमित कलाकॉरों के लिए ही गा सकते हैं जैसे राज कपूर जी, दिलीब कुमार जी, मनुश कुमार जी लेकिन मुकेश जी ने इस गलत फहमी को गलत साबित की और कई नाइकों के लिए प्लेबैक दिया जैसे फिरोस खान, राजश खना, आमिताब बच्चन, मनिश जी, संजीब कुमार जी वगेरे वगेरे चलिया आगे बढ़ते हुए, फर्स फिलम का एक युगल गीत सुनते हैं, सुनकर ऐसा लगता है कि मुकेश जी नहीं, बलकि जी तेंदर ही गा रहे हैं गाने के बोल हैं, हम तो तेरे आशिक हैं, सदियों पुराने, चाहे तू माने, चाहे न माने आपके सामने प्रस्त कर रहे हैं, अविनाश जी और मैं हम तो तेरे आशिक हैं, सदियों पुराने, चाहे तू माने, चाहे न माने हम बेजमाने से है तेरे दिवाने, हम बेजमाने से है तेरे दिवाने हम बेजमाने से है तेरे दिवाने, चाहे तू माने, चाहे न माने चाहे तू माने, चाहे न माने आई है यू प्यार से जवानिया अर्मा दिन में है दिल मुश्किल में है जान तमन्ना तेरे इसी प्यार की कहानिया अर्मा दिल में है सब के दिल में है जान तमन्ना छेड़ते हैं सब मुझ को अपने बेगाने चाहे तू माने चाहे न माने हम तो तेरे आशिक हैं सजियों पूराने चाहे तू माने चाहे न माने चाहे तू माने चाहे न माने मुझ को तू माने चाहे तू माने चाहे तू माने चाहे तू में बटने कभी हाथ से, ता मन चूटे तो, दो दिल रूथे तो तो फिर क्या हो, ऐसा नहो काश कभी प्यार में, बाते तूटे तो, दो दिल रूथे तो फिर क्या हो, हम तो चले आए सनम तुझको मनाने, चाहे तू माने, चाहे ना माने, हम व्य Зमाने से तेरे दिल माने, चाहे ना माने, चाहे तु माले चाहे या माले मस्त निगाहों से से दिल को मस्त बनाए जा और पिलाए जा प्यार के सागर दिल पे भड़े शोक से सितंगर फेस लगाए जा तीर चलाए जा याद रहे पड़े तीर कभी बन जाते है खुद निशाने चाहे तु माले चाहे ना माले हम तो तेरे आशिक है सदियों पूराने हम दिजमाने से सिख तेरे दिमाने चाहे तु माले चाहे ना माले चाहे तु माले चाहे ना माले मुकेश जी उन गायकों में से थे जो लता जी के बहुत खरीब थे लता जी उन्हें अपना बड़ा भाई मानती थी और उन्हें मुकेश भाया कहकर संबोदित करती थी उनके उम्र की आखरी पड़ाउथर ये रिष्टा यूही काइम रहा आए सुनते हैं पूर्णिमा फिल्म का ए मदमाता गीत हमसफर मेरे हमसफर पंक तुम परवाज हम लता जी के साथ इसमें मुकेश जी ने दिया है गुलजार जी क के बोल हैं और कल्यान जी आनन जी का संगीत है पेश कर रहे हैं हेमन जी और सुधाजी आनननननननन हम सफर मेरे हम सफर तंक तुम परवार हूं जिन्दगी का साथ हो तुम हम सफर मेरे हम सफर पाख तुम परवाज हम जिन्दगी का वी तो हो तुम जीत का अंदाज हम हम सफर मेरे हम सफर आक ने शर्मा के कह दी दिल के शर्माने की बाद एक दिवा में ने शर्माने की बाद प्यार के तुम इत्हा हो प्यार का आगाज हम हम सफर मेरे हम सफर पंक तुम परवाज हम जीत का अंदाज हम हम सफर मेरे हम सफर जिक्र हो अप आसमा का या जमी की बात हो खत्ल होती है दुमी पर अकही की बात हो हो खती तुम में तभी तुम नाद मी तुम नाज हम नाज मी तुम नाज हम हम सफर मेरे हम सफर पंक तुम पर आज हम जन्दगी का साज हो हम, साज की आवाद हम हम सफर मेरे हम सफर, कमक तुम परवाद हम जिन्दगी का साज की आवाज हम मुकिश जी को वॉस ओफ दे मिलनम और ट्राजिडी किंग भी कहा जाता था ये सच है कि अगर दस गाने मौज मस्ती के और एक दर्द भरा गाना मिल था तो मुकिश जी दस गानों को ठुकरा कर एक दर्द भरा गाना गाते थे लेकिन उन्होंने मौज मस्ती के गाने भी बहुत खूब गाए हैं आये सुनते हैं महमूत फर फिल्म आया गया एक बहुत ही खुब सूरत मस्ती बरा गीत फिल्म का नाम है शबनम, म्यूजिक डारेक्टर है उशाख खन्ना जी और गीत के बोल लिखे हैं जाविद अन्वर तेरी निगाहों पे मरमर गए हैं सुनते हैं अभिनाश जी की आवाज में एरी निगाहों पे मरमर गए हैं क्या करें क्या करें क्या करें तेरी निगाहों पे मरमर गए हैं छिल्फों में लेके काली राज चले सारा जमाना लिए साथ चले जुल्फों में लेके काली राज चले ऐसे में जिने का मजा है सनम आखों से तेरी मेरी बात चले बेवफा एक निगाह देख ले देख दिले तेरी निगाहों पे मरमर गए हम पाकी अदाओं पे मरमर गए हम लब गर हूँ बे नाम हूँ मैं दिल ने जो भेजा वो सलाम हूँ मैं वल्ला बे घर हूँ बे नाम हूँ मैं दिल में जो भेजा वो सलाम हूँ मैं साथी की जिस से नजर ना हुई ऐसा ही प्यासा एक जिनाम हूँ मैं बेवफा एक निगाह देख ले देख दिले तेरी निगाहों पे मरमर गए हम तेरी अदा का तो जवाब नहीं मेरी वफा का भी हिसाब नहीं तेरी अदा का तो जवाब नहीं मेरी वफा का भी हिसाब नहीं सुरत मारी बड़ी भूम सही दिल तो हमारा भी खराब नहीं बेवफा एक निगाह देख ले देख दिले तेरी निगाहों पे मरमर गए हम बाकी अदा ओते मरमर गए हम फिर एक बार कहना चाहूंगी कि हमारे सिंगर्स बहुत ही तनमाईता से और गहराई से गा रहे हैं रियली रियली ग्रेट तालियों की जोरदार गडगाट होनी चाहिए उनके लिए मुकिश जी उन दिनों गाय के तौर पर अपने पैर जमा भी नहीं पाये थे कि उन्हें एक धनवान बिसनिसमैन जो गुजराती थे राइचिन त्रिवेदी उनकी बेटी सरल त्रिवेदी से प्यार हो गया त्रिवेदी जी को ये प्यार बिलकुल मनजूर नहीं था और उन्होंने अपनी बेटी का घर से आना जाना बंद कर दिया था फिर एक दिन 22 जुलै को 1946 में सोमवार को शिवजी के मंदिर जाने का बहाना कर सरल जी बाहर गई और दोनों ने चुपचाप कांधिवली के एक मंदिर में शादी कर लिए हालांकि सबी ये कहते थे कि मुकेश जी की कुछ खास आमदनी नहीं है और सरल त्रिवेदी जी उन दिनों की करोड़ पती की बेटी थी इसलिए उनकी शादी बिलकुल नहीं चलेगी लेकिन मुकेश जी की आखरी सांस तक ये बंदन अटूट रहा उन दिनों अपने प्यार में मुकेश जी ने भी शायद कुछ ऐसा ही घाया होगा चल मेरे दिल लहरा के चल मौसम भी है वादा भी है उनकी गली का फासला थोड़ा भी है जादा भी है चल मेरे दिल फिल्म का नाम है इशारा मजरूची के बोल है और कल्यान जी आनन जी का संगीत लेकर आ रहे हैं आपके सामने हेमन जी चल मेरे दिल लहरा के चल मौसम भी है वादा भी है उसकी गली का फासला थोड़ा भी है जादा भी है चल मेरे दिल लहरा के चल मौसम भी है वादा भी है चल मेरे दिल मैं हुदा ही प्यार करा ही मेरे मंजिल प्यार की गलीया दिल में बसी है उसन की सूरत आखों में दिल दार की गलीया चल मेरे दिल लहरा के चल मौसम भी है वादा भी है उसकी गली का फासला थोड़ा भी है जादा भी है चल मेरे दिल उसकी चाहत उसकी तमन्ना हो तो हो बेकार का सपना उसकी चाहत उसकी तमन्ना हो तो हो बेकार का सपना घर से निकलना यार से मिलना ये तो कारो बार है अपना ये तो कारो बार है अपना चल मेरे दिल लेहरा के चल मोसम भी है वादा भी है उसकी गली का फासला थोड़ा भी है जादा भी है चल मेरे दिल रात गुजरी फिर भी अभी तक सोती होगी उसकी अदाए रात गुजरी फिर भी अभी तक सोती होगी उसकी अदाए दिल भी खुशी जो होगी सो होगी चल पिर उस अरमा को जगाए चल मेरे दिल लेहरा के चल मोसम भी है वादा भी है दोस्तों न चाहते हुए भी हम कारेक्रम के अंतिम पड़ाओ तक पहुशी गए आज मुकेश जी हमारे बीच नहीं रहे लेकिन आवास के माध्यम से वो हमें हमेशा याद आते रहेंगे और हमारे दिलों में जिन्दा रहेंगे आए मुकेश जी और लता जी के गाए हुए इस खूब सुरत युगल गीत के साथ इस कारेक्रम का समापन करते हैं उमीद है आपको ये कारेक्रम पसंद आया होगा कारेक्रम को लाइब सब्स्राइब और कमेंट जरूर करें मैं समझती हूँ आप तालिया नहीं बचा सकते लेकिन कमेंट जरूर करें उनसे हमें बहुत प्रोचाहन मिलेगा और आगे भी आपके लिए ऐसे कारिक्रम हम लाते रहेंगे आखरी गीत के बोल हैं कहीं करती होगी वो मेरा इंतजार जिसकी तमन्ना में फिरता हूँ बेकरार गाना फिल्म आया गया है विश्वजीत और माला सिन्हा के उपर फिल्म का नाम फिर कब मिलोगी म्यूजिक डिरेक्टर हैं आर्डी वर्णमन और मजरू सुल्तानपुरी ने इस गीत के बोल लिखे हैं ये हमारे प्रोग्राम का आखरी गाना है दोस्तों उमीद है आपको ये पसंद आया होगा शुब रात्री शबाखेर कही करती होगी वो मेरा इंतजा जिसकी तमना में फिरता हूँ बेकरा कही करती होगी वो मेरा इंतजा जिसकी तमना में फिरता हूँ बेकरा दूर जलफो की छाद हवाओं है कहता हूँ ये हवाओं से उसी बुद की अदाओं के अफसान हदा वो जो बाहों में मचल जाती हसरत ही निकल जाती मेरी दुनिया बदल जाती मिल जाता करार कही करती होगी वो मेरा इंतजार जिसकी तमना में फिरता हूँ बेकरार पर जाती है ये अर्मा है कोई पास आए इन हाथों में वो भात आए फिर खावों की घटा छाए बरसाए कुमार फिर उन्ही दिन रातों पे मत्वाल मुलागातों पे उल्वत भरी बातों पे हम होते निसार कही करती होगी वो मेरा इंतजार जिसकी तमना में फिरता हूँ बेकरार जिसकी तमना में फिरता हूँ बेकरार